गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स हमारा आज का टॉपिक है प्लेटो का न्याय सिद्धांत। प्लेटो के समस्त राजनीतिक दर्शन में अगर कोई सबसे महत्वपूर्ण अवधारणा है तो वो है प्लेटो का न्याय सिद्धांत। इसीलिए प्लेटो की पुस्तक रिपब्लिक का उपशीर्षक भी कंसर्निंग जस्टिस अर्थात न्याय से संबंधित रखा गया है। इबनस्टीन का भी कहना है कि प्लेटो के न्याय संबंधी विवेचन में उसके राजनीतिक दर्शन के समस्त तत्व शामिल हैं। तो आज हम प्लेटो के न्याय सिद्धांत का अध्ययन करेंगे। न्याय सिद्धांत का प्रतिपादन करने से पूर्व प्लेटो ने तत्कालीन समय में प्रचलित न्याय की विभिन्न अवधारणाओं का विवेचन एवं खंडन किया। सबसे पहले हम लेते हैं परंपरागत सिद्धांत। परंपरागत सिद्धांत का प्रतिपादन सिफालस और पॉलीमार्कस द्वारा किया गया। सिफालस के अनुसार सत्य बोलना और दूसरों के ऋण चुका देना न्याय है। इसी तरह पॉलीमार्कस का कहना था कि प्रत्येक व्यक्ति को उसके प्रति उचित व्यवहार देना ही न्याय है। अतः मित्र के प्रति श्रेष्ठ और शत्रु के प्रति घृणित व्यवहार करना ही न्याय है। लेकिन प्लेटो ने इन अवधारणाओं का खंडन किया। पहली अवधारणा के बारे में उसका ये कहना था कि सत्य बोलना और दूसरों के ऋण चुका देना प्रत्येक परिस्थिति में उचित और न्यायपूर्ण हो, यह आवश्यक नहीं है। फॉर एग्जाम्पल, जैसे कि सत्य बोलते हुए दूसरे को अपने देश के सैनिक रहस्यों की जानकारी प्रदान करना अनुचित है। इसी तरह यदि कोई व्यक्ति अपने स्वस्थ चित्त वाले मित्र से अस्त्र ले और उसके बाद अस्त्र देने वाला पागल हो जाए और अपने अस्त्रों को वापस मांगे तो ऐसी अवस्था में अस्त्र लौटाना एक न्यायपूर्ण कार्य नहीं माना जाएगा। दूसरी बात जो पॉलीमार्कस कहते हैं कि प्रत्येक व्यक्ति को उसके प्रति उचित व्यवहार देना ही न्याय है। इस बारे में प्लेटो का ये कहना था कि कई बार ऐसा होता है कि मित्र केवल नाम के लिए मित्र होता है, लेकिन यथार्थ में शत्रु होता है। अतः व्यवहारिक जीवन में इसे अपनाना संभव नहीं है। दूसरी बात, शत्रु के प्रति घृणित व्यवहार करना न्याय नहीं हो सकता, क्योंकि बुराई करना नैतिकता के विरुद्ध है, अतः अनैतिकता कभी न्याय नहीं हो सकती।
इसके बाद नेक्स्ट है क्रांतिकारी सिद्धांत। क्रांतिकारी सिद्धांत का प्रतिपादन थ्रेसीमैकस ने किया। थ्रेसीमैकस का मानना था कि शक्ति ही सत्य है, अतः शक्तिशाली का हित साधन ही न्याय है। समाज में सबसे अधिक शक्तिशाली सरकार होती है, अतः सरकार द्वारा बनाए गए कानूनों का पालन करना ही न्याय है। इस प्रकार से थ्रेसीमैकस ने दो बातें कही। पहली बात, शासक वर्ग स्वयं अपने हितों की रक्षा के लिए शासन करता है और दूसरी बात, अन्याय न्याय से श्रेष्ठ है। प्लेटो ने इन दोनों ही विचारों का खंडन किया। प्रथम विचार के बारे में प्लेटो का ये कहना है कि शासन करना एक कला है और प्रत्येक कला का लक्ष्य स्वार्थ सिद्धि नहीं होता, बल्कि उन वस्तुओं के दोषों को दूर करना है जिनके साथ उनका संबंध होता है। तो शासक का लक्ष्य प्रजा के दोषों, दुखों और कठिनाइयों को दूर करना है, न कि अपनी स्वार्थ सिद्धि। दूसरी बात के बारे में प्लेटो का ये कहना था कि न्याय पर चलने वाला व्यक्ति अन्यायी की अपेक्षा अधिक सुखी है, क्योंकि ऐसा व्यक्ति आदर्श जीवन की प्राप्ति का प्रयास करता है और आदर्श की प्राप्ति में ही सुख निहित है। नेक्स्ट है कार्य कारण सिद्धांत। कार्य कारण सिद्धांत का प्रतिपादन ग्लाउकन ने किया। ग्लाउकन के अनुसार न्याय एक कृत्रिम वस्तु है। ग्लाउकन का ये मानना था कि प्राकृतिक अवस्था में निर्बल मनुष्यों को अनेक कष्ट उठाने पड़ते थे, अतः एक समझौता करके कानूनों का निर्माण किया गया। दंड की शक्ति के भय के कारण ही व्यक्ति न्याय के आधार पर कानूनों का पालन करते हैं, अतः न्याय भय का शिशु है। न्याय निर्बल की आवश्यकता है, न कि शक्तिशाली का हित साधन। प्लेटो ने इस धारणा को भी अस्वीकार किया, क्योंकि प्लेटो ने न्याय को एक कृत्रिम और बाहरी वस्तु नहीं माना, बल्कि प्लेटो ने न्याय को आत्मा का आंतरिक गुण माना है। अब हम देखते हैं कि प्लेटो का न्याय सिद्धांत क्या है। प्लेटो ने न्याय के दो रूप बताए हैं, व्यक्तिगत न्याय और सामाजिक न्याय। व्यक्तिगत न्याय के बारे में प्लेटो का कहना था कि मानवीय आत्मा में तीन गुण होते हैं, इंद्रिय तृष्णा, शौर्य एवं विवेक। जब इन तीनों तत्वों में उचित समन्वय एवं सामंजस्य होता है, तभी व्यक्ति व्यक्तिगत जीवन में न्याय का पालन कर पाता है।
इसके बाद प्लेटो ने राज्य से संबंधित न्याय का प्रतिपादन किया। प्लेटो का ये कहना था कि जिस प्रकार से छोटे अक्षरों की तुलना में बड़े अक्षर आसानी से पढ़े जा सकते हैं, उसी प्रकार व्यक्ति के जीवन की अपेक्षा राज्य में न्याय को स्पष्ट रूप से देखा जा सकता है। प्लेटो का कहना था कि राज्य मानव मस्तिष्क का ही व्यापक रूप है। अतः जिस प्रकार से मानव की आत्मा में ये तीन गुण हैं, उसी प्रकार राज्य में भी ये तीन गुण हैं, बुद्धिमत्ता, साहस और संयम। और इन तीनों गुणों के तीन प्रतिनिधि वर्ग राज्य में हैं। शासक वर्ग का प्रतिनिधि बुद्धिमत्ता बुद्धिमत्ता को रिप्रेजेंट करता है शासक वर्ग, साहस का प्रतिनिधि है सैनिक वर्ग और संयम का प्रतिनिधि है उत्पादक वर्ग। प्लेटो का ये कहना था कि इन तीनों वर्गों के सुनिश्चित कर्तव्य हैं। शासक का ये कर्तव्य है कि वो निस्वार्थ भाव से शासन कार्य करे। सैनिक वर्ग का कर्तव्य है कि वह अपने प्राणों की परवाह ना करते हुए देश की सीमाओं की रक्षा करे। इसी प्रकार उत्पादक वर्ग का ये कर्तव्य है कि वो सब प्रकार के कष्टों को सहन करते हुए अपने उपयोग से अधिक उपभोग की वस्तुएँ पैदा करे। प्लेटो का ये कहना था कि जब ये तीनों वर्गों के लोग अपने अपने कर्तव्य का पालन करते हैं और दूसरों के कर्तव्यों में हस्तक्षेप नहीं करते हैं, तभी राज्य में न्याय स्थिर रह पाता है। अर्थात प्लेटो के अनुसार न्याय से अभिप्राय है प्रत्येक व्यक्ति द्वारा अपने लिए निर्धारित किए गए कर्तव्यों का पालन करना। प्लेटो न्याय को डिफाइन करते हुए कहते हैं कि यह अपने निश्चित स्थान में अपने कर्तव्यों का पालन करना और दूसरों के कर्तव्य में हस्तक्षेप न करना ही है और इसका निवास स्थान अपना निश्चित कर्तव्य पूरा करने वाले प्रत्येक नागरिक के मन में है। कैटलिन ने ही दूसरे शब्दों में इसे इस प्रकार से व्यक्त किया है कि मेरा स्थान और उसके कर्तव्य यही न्याय है। अर्थात प्लेटो के अनुसार प्रत्येक व्यक्ति की योग्यता और समाज की आवश्यकता को ध्यान में रखते हुए प्रत्येक व्यक्ति के कुछ सुनिश्चित कर्तव्य हैं और प्रत्येक व्यक्ति द्वारा अपने उन कर्तव्यों का पालन करना ही न्याय है। अब हम देखते हैं प्लेटो के न्याय सिद्धांत की विशेषताएँ।
प्लेटो की न्याय संबंधी धारणा एक कानूनी धारणा नहीं है, इसमें न्याय को एक नैतिक और सर्वव्यापी धारणा के रूप में स्वीकार किया गया है। दूसरा पॉइंट, प्लेटो ने न्याय को एक बाहरी वस्तु नहीं माना है, बल्कि उसने न्याय को आत्मा के अंदर की एक पवित्र भावना माना है, जिसका आधार आत्मसंयम एवं आत्मत्याग है। तीसरा, प्लेटो का न्याय सिद्धांत कार्यों के विशिष्टीकरण का प्रतिपादक है, क्योंकि प्लेटो ये कहता है कि हर व्यक्ति को अपने गुणों के अनुसार केवल एक कार्य को पूरे मनोयोग से करना चाहिए। जैसा कि प्लेटो कहता है कि मानवीय आत्मा में तीन गुण हैं और इन तीन गुणों के अनुरूप ही राज्य में भी तीन वर्ग हैं, शासक, सैनिक और उत्पादक। तो इन तीनों वर्गों के लोगों को अपने अपने कर्तव्यों का पालन ही पूर्ण मनोयोग से करना चाहिए। तो प्लेटो का ये कहना है कि प्रत्येक व्यक्ति एक विशिष्ट कार्य ही पूरे मनोयोग से करे। चौथा सिद्धांत है कि प्लेटो का न्याय सिद्धांत अति व्यक्तिवाद का विरोधी है और सावयव एकता का समर्थक है। अर्थात प्लेटो ये कहता है कि व्यक्ति राज्य के लिए है, राज्य के प्रति उसके कर्तव्य ही है, अधिकार नहीं। प्लेटो का ये मानना था कि व्यक्ति समिष्ट का एक अंग है और समाज के विकास में ही व्यक्ति का विकास निहित है। और अंतिम बात, प्लेटो के न्याय सिद्धांत की प्राप्ति के लिए ये आवश्यक है कि राज्य की शासन व्यवस्था दार्शनिक शासक के हाथ में हो। अब हम देखते हैं प्लेटो के न्याय सिद्धांत की आलोचनाएँ। सबसे पहली बात, प्लेटो ने न्याय को एक कानूनी धारणा नहीं माना है, बल्कि प्लेटो का जो न्याय सिद्धांत है उसमें न्याय को एक नैतिक धारणा के रूप में स्वीकार किया गया है। न्याय से अभिप्राय ये लिया गया है कि व्यक्ति अपने कर्तव्य का पालन करे। तो आलोचक ये कहते हैं कि प्लेटो ने नैतिक कर्तव्य और वैधानिक दायित्व के बीच की सीमा को भुला दिया है। दूसरा पॉइंट, प्लेटो ने शासन संबंधी सभी शक्तियाँ केवल एक ही वर्ग, दार्शनिक वर्ग को प्रदान की है, लेकिन सामान्य अनुभव ये कहता है कि एक ही वर्ग को राजनीतिक सत्ता प्रदान करना कभी भी उचित नहीं होता, क्योंकि असीमित शक्ति पूर्णतया भ्रष्ट कर देती है।
तीसरा, गुणों के निर्धारण का कोई आधार नहीं। प्लेटो का ये कहना है कि समाज के लोगों को तीन वर्गों में बांटा जाएगा, लेकिन उन तीन वर्गों का निर्धारण किन गुणों के आधार पर किया जाएगा, प्लेटो इसका कोई स्पष्ट उत्तर नहीं देते हैं। चौथा है, वर्तमान समय के राज्यों पर लागू करना संभव नहीं। प्लेटो के समय थोड़ी सी जनसंख्या वाले नगर राज्य थे, किंतु वर्तमान समय में राज्यों की जनसंख्या करोड़ों में होती है। इन राज्यों की जनसंख्या को तीन वर्गों में विभाजित कर प्रत्येक व्यक्ति के लिए कार्य निश्चित कर पाना संभव नहीं है। तो प्लेटो का न्याय सिद्धांत वर्तमान समय के राज्यों पर लागू नहीं किया जा सकता। पांचवा पॉइंट है, मनुष्य एवं समाज का सर्वांगीण विकास संभव नहीं। प्लेटो ने प्रत्येक व्यक्ति को केवल एक ही कार्य तक सीमित कर दिया है और केवल एक ही कार्य पर बल देने से व्यक्ति का सर्वांगीण विकास नहीं हो पाता और इसके अभाव में समाज का भी सर्वांगीण विकास नहीं हो पाता। और अंतिम पॉइंट है, सर्वाधिकारवाद का मार्ग प्रशस्त होना। समाज के किस व्यक्ति को किस श्रेणी में रखा जाएगा, इसका निर्धारण शासक वर्ग करेगा और शासक वर्ग की ये शक्ति राज्य को सर्वाधिकारवाद की ओर ले जाएगी। अतः प्लेटो का न्याय सिद्धांत सर्वाधिकारवाद का मार्ग भी प्रशस्त करता है। Thank you.